आप में से बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि आप लंच recipes या tiffin recipes चाहते हैं तो मैं आज आपके लिए वही recipes लेकर आई हूँ, जिसमें हमने बनाई हैं दो तरह की सब्ज़ी, मिक्स वेज रायता और साथ ही ज्वार की रोटी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर एक मिक्सिंग बोल में मैंने तकरीबन एक चौथाई कप घर का ताज़ा दही लिया है। दही थोड़ा सा गाढ़ा होना चाहिए। इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधी छोटी चम्मच देगी मिर्च पाउडर, थोड़ा सा भुना हुआ जीरे का पाउडर, कसूरी मेथी और एक छोटा चम्मच बेसन डाल देंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैंने कच्चा बेसन लिया है और इसमें आधा किलो मशरूम जिसे हमने अच्छे से धोकर और काट लिया है इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके और 10 मिनट के लिए रख देंगे ताकि मशरूम इसमें अच्छे से मैरिनेट हो जाएँगे। अब गैस पर एक Cooker रखेंगे, इसमें दो बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। जैसे ही ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है इसमें डालेंगे एक पिंच हींग और साथ ही कुछ खड़े मसाले लिए हैं जिसमें है आधी छोटी चम्मच जीरा, लौंग, दो हरी इलायची, दो छोटे से टुकड़े दालचीनी और दो तेज पत्ता लिया है और इन्हें लो टू मीडियम फ्लेम पर बढ़िया से भून लेंगे। अब इसमें डालेंगे तीन मीडियम साइज़ के प्याज जिसे हमने इलेक्ट्रिक चॉपर में कर लिया है। आप चाहें तो इसे ग्राइंडर जार में हल्का सा दरदरा सा पीस भी सकते हैं। दो से तीन मिनट हल्का सा ट्रांसलूसेंट होने तक भून लीजिए। अब इसमें डालेंगे एक छोटे चम्मच अदरक, एक छोटे चम्मच लहसुन और साथ ही एक हरी मिर्च डाल देंगे बारीक कटी हुई। और अब इन सबको अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पर हमें इसे तब तक भूनना है जब तक कि प्याज बढ़िया से गोल्डन कलर के ना हो जाएं। ये देखिए, जब प्याज यहाँ पर बढ़िया से गोल्डन हो गए हैं तो हम इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर को बिल्कुल बारीक करके डाल देंगे। इलेक्ट्रिक चॉपर में ही किया है, आप चाहें तो इसे ग्राइंडर जार में पीस करके भी डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, एक छोटी चम्मच देगी मिर्च पाउडर डालेंगे, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला डालेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स करके और भून लेंगे। और ये देखिए, जब यहाँ पर मसाला अच्छे से भुन गया है, बढ़िया से इसमें ऑयल सेपरेट हो गया है, तो हम इसमें ये मैरिनेट किए हुए मशरूम डाल देंगे और अब इसे तीन से चार मिनट के लिए मसाले के साथ ही अच्छे से भून लेंगे। भूनने के बाद ये देखिए, जब इसमें ऑयल इस तरीके से सेपरेट हो गया है तो हम इसमें तकरीबन तीन चौथाई का पानी डाल रहे हैं। ये सब्जी जो है मैं थोड़ी रसमी सी बना रही हूँ, बहुत ज़्यादा ग्रेवी वाली नहीं बना रही हूँ। अगर आप इसे ग्रेवी वाला बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप पानी थोड़ा ज़्यादा डालिएगा। आप Cooker का ढक्कन लगा देंगे और इसे तीन विसल आने तक पका लीजिए। और ये देखिए, तीन विसल के बाद हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार हो गई है। इस समय इसमें से बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। आप इसके ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और लीजिए, हमारी बहुत ही टेस्टी मशरूम मसाला बन करके तैयार है। आप इसे रोटी, नान, पराठा किसी के साथ भी खाइएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। अब हम बनाएंगे आलू मेथी की सब्ज़ी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लोहे की कढ़ाई में दो चम्मच ऑयल डालकर गरम कर लिया है। इस सब्ज़ी को अगर आप लोहे की कढ़ाई में बनाएंगे तो टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। इसमें डालेंगे एक पिंच हींग और जैसे ही हींग अच्छे से भुन गई है डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा, साथ ही डालेंगे एक इंच अदरक जिसे हमने बारीक काट लिया है और एक हरी मिर्च डाल देंगे। साथ ही एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे और इन सबको अच्छे से भून लेंगे। जब ये भुन गई हैं अब इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर की प्यूरी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब इसमें डालेंगे कुछ बेसिक मसाले, जिसमें है नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, और एक छोटी चम्मच देगी मिर्च पाउडर या फिर लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए, आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और साथ ही आधी छोटी चम्मच गरम मसाला डालकर इन्हें अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और गैस का फ्लेम हमने मीडियम रखा हुआ है। और ये देखिए जब मसाले यहाँ पर अच्छे से भुन गए हैं, इसमें ऑयल ऊपर आ गया है। तो अब यहाँ पर मैंने 250 ग्राम मेथी और दो मीडियम साइज़ के आलू को बिल्कुल छोटा-छोटा काट लिया है। अब इसमें डाल देंगे। हमने इन्हें पहले अच्छे से धो लिया था। अब इसे अच्छे से मिक्स करके और आप इसे तब तक पका लीजिएगा जब तक कि ये जो आलू हैं पूरी तरह से पक ना जाए, यानी सॉफ्ट ना हो जाए। बीच-बीच में ढक्कन हटाकर आप इसे चला लीजिएगा। और ये देखिए हमारी आलू मेथी की सब्ज़ी बनकर के तैयार है। अगर मैं इस तरीके से तोड़कर देखती हूँ तो देखिए आलू एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं, यानी पक चुके हैं। और अब आप इसे खुला ही तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए पकने दीजिए और बीच-बीच में इसे चला लीजिएगा। ऐसा करने से सब्जी का कलर और टेस्ट बहुत बढ़िया आता है, यानी कि जो मेथी है वो अच्छे से भुन जाती है। और लीजिए हमारी आलू मेथी की सब्ज़ी भी बन करके तैयार है। और अब हम बनाएंगे मिक्स वेज रायता। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ कप घर का ताज़ा दही लिया है। इसे अच्छे से पहले विस्क कर लेंगे, यानी स्मूथ कर लेंगे। इसमें डालेंगे आधी गाजर जिसे हमने ग्रेट कर लिया है, एक खीरा जिसे हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया है, थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे बारीक कटा हुआ, थोड़ा सा नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर और थोड़ा सा पानी डाला है मैंने इसमें दो से तीन चम्मच, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये हमारा मिक्स वेज रायता भी बन करके तैयार है। और ये तैयार है आलू मेथी की सब्ज़ी, मशरूम मसाला और साथ ही मिक्स वेज रायता। अब हम जल्दी से tiffin पैक कर लेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर tiffin में डाल दूँगी आलू मेथी की सब्ज़ी। और अब रोटी पैक करने के लिए मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ Oddy Uniwraps का पेपर फॉयल। ये इको फ्रेंडली है और इसमें जो रोटी है वो सौगी नहीं होती है, पानी नहीं छोड़ती है और साथ ही इसमें ऑयल के जो निशान कई बार पेपर फॉयल पे पड़ जाते हैं वो इसमें बिल्कुल नहीं पड़ते हैं। मैंने यहाँ पर ज्वार की रोटी पैक करी है। ये देखिए कितनी मुलायम बनती है। इसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी आपके साथ शेयर की हुई है। और लीजिए हमने यहाँ पर लंच जल्दी से पैक कर लिया है और रायता मैंने अलग डिब्बी में पैक किया है। तो I hope कि आज की recipes आपको पसंद आई होगी और आप इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको हमारी recipes पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना इसी तरह की और नई नई recipes देखने के लिए। अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।